नमस्कार, माँ मीना शर्मा, सलाहकार सिंधी भाषा, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान NIS माँ तव्हांजो स्वागत कयां थी। अॼु असां उच्चतर माध्यमिक पाठ्यक्रम सिंधी भाषा जो सबक ॿियों संत काव्य टेऊँराम खयो आहे। अॼु असां संत जेका टेऊँराम संत हुआ, उन्हनि जे जीवन जे बारे में, हुन जेके बैत लिखिया, हुन जे बारे में ॼाण हासिल कंदासीं। कवियुनि जे सिलसिले खे अॻियाँ वधाईंदे संत कवि स्वामी स्वामी टेऊँराम जे बारे में ॼाण हासिल कंदासीं। सिंधी साहित्य जे सुनहरी दौर जी त्रिमूर्तीअ बाबति तव्हां ॼाण हासिल करे चुका आहियो ऐं इहो बि मालूम अथव त सामी संत कवियुनि जी रवायत में अहम दर्जो रखे थो, जंहिंजा श्लोक तव्हां पढ़ी सम्झी चुका आहियो। असां सबक पहिरें में पढ़ियो हो शाह सचल सामी, जेके त्रिमूर्ति आहिनि, उनमें सामी साहिब हुआ जेके संत कवि हुआ। संत त उन्हनि खां पोइ उहा त अहम दर्जो वालारे थो, पोइ उन खां पोइ अचनि था संत टेऊँराम। हिन सबक में संत टेऊँराम जा श्लोक शामिल आहिनि, जिन में बरसात जी अहमियत, गुरु महिमा, आत्मिक आनंद बाबति सम्झायो वियो आहे। तव्हां ॾिसंदा सामी ऐं टेऊँराम जे जनम में हिकु सौ एकतालीह सालनि जो तफ़ावत आहे, पर ॿिन्ही जे श्लोकनि में हिक जहिड़ी भावधारा वही रही आहे। असांजो हिन सबक खे पढ़ण जो मक़सदु आहे त टेऊँराम जे जीवन ऐं कमनि बाबति ॼाण हासिल करे वर्णन करे सघंदा, चइनि मुंदनि माँ बरसात जी अहमियत जो बयानु करे सघंदा, सतगुरु महिमा ऐं आनंद आत्म आनंद बाबति ॼाण हासिल करे अमली व्यवहार में आणे सघंदा, श्लोक जो जो घाड़ेटो पेश करे सघंदा, साॻियो लफ़्ज़ वधीक दफ़ा कमु अचे, जुदा जुदा मानाऊं ॾे त यमक अलंकार बाबति ॼाण हासिल करे बयानु करे सघंदा। तव्हांजे शहर में अमरापुर धाम हुजे त रूबरू ॾिसी अचो। प्रेम प्रकाश ग्रंथ बाबति वधीक ॼाण हासिल करियो। टेऊँराम जे हम असर ॿियनि कवियुनि जी ॼाण हासिल करियो। हाणे अॻिते वधूं था बुनियादी सबक जी ओर। टेऊँराम श्लोक माला। वसाई वड़कार खे ॿुधी भुए भुणकार, वण टिण गाहन गुलनि जी टेऊं थी गुलज़ार। वसियाई वड़कार खे ॿुधी भुई भुनकार, वण टिण गाहन गुलनि जी टेऊं थी गुलज़ार।
भुएँ यानी धरती, भुड़कार यानी आवाज़, डुरत यानी डुकार, अंबार यानी झजा यानी घणा। टेऊँराम चवनि था त परमात्मा दयालु आहे। जॾहिं धरती पुकारियो त उनजो सॾ ॿुधी बरसाति वसायईं। वण टिण गाह ऐं गुलनि जी चौधारी गुलज़ारी थी वई। मुल्क माँ ॾुकर ख़लास थी वियो ऐं अन्न जा अंबार लथा। जीअं त सभिनी जीव जंतुनि ऐं कुदरत खे परमात्मा ख़ल्कियो आहे। कवीअ ॼाणायो आहे त धरतीअ जी पुकार ते बरसाति थिए थी ऐं अन्न जी पैदाइश थिए थी। प्रभु न रुॻो इंसान पर धरतीअ जी पुकार बि ॿुधे थो। बरसाति वसण सां चौधारी गुलज़ारी थी, अकाल दूर थी वियो। वस्याई वड़कार में व, भुएँ भुड़कार में भ, गाहन गुलज़ार में ग, डुरत डुकार में ॾ ऐं अनन अंबार में अ जो दोहराव अचे थो। तंहिं सां तजनीस हर्फ़ीअ जा सुहिणा मिसाल असांखे मिलनि था। हम काफ़िया लफ़्ज़नि करे संगीत बि पैदा थो थिए। संगीत पैदा थियण सां मिठास थी अचे, मिठास पैदा थी थिए पढ़ण सां इनखे। ॿियो बैत आहे, सतगुरु प्रेम पटी मूंखे पाणी प्रेम सां, गुरु मंत्र ॾेई ज्ञात सां पापनि पाण पटी, बिरह संदे बीमार जी कयाई मलम पटी, टेऊं अटपटी ॻाल्हि ॾसियाई गुज जी। हाणे ॾिसो पटी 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 टे दफ़ा अचे थो। त पहिरियों जेको पटी अचे थो हुनजी माना आहे सबक, ॿियो पटी जेको अचे थो हुनजी माना आहे उखोड़ण ऐं टियों जेको पटी अचे थो मलम पटी उहा त पटी ॿधण, जेको चोट लॻंदी आहे त उन ते ॿधा ॿधंदा आहियूं पटी। ऐं अटपटी माना अटपटो थियणु, अजीब थियणु। हिननि सिटनि में गुरू जी महिमा जो वर्णन कयल आहे। हयातीअ में जॾहिं जॾहिं मूंझारो ऐं भटकाव थिए थो तॾहिं गुरु ई सही रास्तो ॾेखारे थो। जीअं कबीर लिखियो आहे, गुरु गोविंद दोऊं खड़े काको लागे पाँव, बलिहार गुरु आपनो गोविंद दियो बताए। कवि चवे थो त गुरु मूंखे प्रेम सां प्रेम जो सबक पढ़ायो आहे। अहिड़ो ज्ञान जो गुरु मंत्रा ॾिनाई जो पापनि जी पाड़ी पइजी वई।
प्रभुअ सां विछोड़े जी जेका बीमारी लॻी हुई उन ते आत्म ज्ञान जी मलम कटी कयाईं। आत्म ज्ञान जी मलम पट्टी कयाईं। ऐं टेऊं चवे थो गुज जी अटपटी ॻाल्हि मूंखे सम्झाए छॾियईं। गुरूअ खां ज्ञान हासिल थियण बाद इंसान जा पाप नास थी वञनि था। ॿी ॻाल्हि त असां सभु ईश्वर खां परे थी विया आहियूं। अहिड़ी हालत में गुरू आत्म ज्ञान ॾेई असांखे राह ॾेखारे थो। हाणे हिन में प जो चारि दफ़ा दोहराव अचे थो, ग जो टे दफ़ा, प जो टे दफ़ा, ब जो ॿ दफ़ा ऐं ग ग जो ॿ दफ़ा। त हिन सां तजनीस हर्फ़ीअ जा असांखे सुहिणा मिसाल मिलनि था। हिन श्लोक जो शाइराणो फ़न कमाल जो आहे। पटी लफ़्ज़ जी हर दफ़े जुदा माना आहे। हिकु ई लफ़्ज़ जो मुख़्तलिफ़ माना हुअण ते यमक अलंकार थींदो आहे। प जो चारि दफ़ा दोहराव थिए थो, ग जो टे दफ़ा, वरी प जो टे दफ़ा, ब जो ॿ दफ़ा, ग जो ॿ दफ़ा दोहराव थियण सां तजनीस हर्फ़ीअ जा असांखे सुहिणा मिसाल मिलनि था। हिन श्लोक जो शाइराणो फ़न कमाल जो आहे। हिन में पटी लफ़्ज़ ॾिनल आहिनि टे दफ़ा, पर जुदा जुदा माना सां। जॾहिं ईअं थिए थो की हिकु ई लफ़्ज़ वरी वरी अचे थो ऐं माना जुदा जुदा हूंदी आहिनि त उते यमक अलंकार थींदो आहे। हम काफ़िया लफ़्ज़ जेके आहिनि उहे संगीत पैदा कनि था। हुन खां मतिलबु लुत्फ़ मिले थो, असांखे पढ़ण में मज़ो थो अचे। ऐं हिननि सिटनि में गुरु महिमा जो वर्णन कयल आहे त उहो गुरु महिमा जो उम्दो मिसाल आहे इहो श्लोक। हाणे सबक तव्हां इहा पढ़ियो, हिन में कुझु सवाल आहिनि। भुए लफ़्ज़ जी माना आहे भौरो, आकाश, धरती या भूंडो। ॿियो सवाल आहे बरसाति पवण सां अंबार थिया, कंहिंजा अंबार थींदा आहिनि बरसाति पवण सां? अन्ननि जा, पाणीअ जा, भाॼियुनि जा या फलनि जा? टियों सवाल आहे गुरूअ गुरू मंत्रा ॾेई छा जी पाड़ पटी? वण जी, गुल जी, बूटे जी या पापनि जी? हाणे टियों श्लोक आहे आनंद जो दरियाउ टेहूं अंदर में रहे, पी वठ तूं प्रतीत सां तंहिं माँ पाणीअ पाओ, तन मन जी तृषा हणे माण सबुर जो साओ, मेटे दुतिया भाव सुखी थीअ स्वरूप में। हाणे हिन में दरिया जी माना तव्हां सभिनीनि खे ख़बर आहे, दरिया यानी नदी।
प्रतीत सां महसूस कर, तृष्णा यानी उञ, द्वितीय भाव यानी ॿियाई वारो भाव। हिते कवीअ इंसान खे सचे सुख जो बयानु कयो आहे। कवीअ चवे थो असांजे अंदरि में ई आनंद जो दरिया वही रहियो आहे। अनुभूतीअ सां उन माँ पाणीअ जो पाव पी वठ। उन सां तन मन जी उञ मिटिजी वेंदई, सब्र जो सवाद माणींदे। ॿियाईअ जी भावना मिटाए पंहिंजो निज स्वरूप में सुखी थी गुज़ार। अॼु जी हयाती में इंसान दुनियावी सुखनि जे पुठियाँ ॾुकी रहियो आहे। धन हासिल करणु चाहे थो, उपाव गॾु करे थो। कवीअ इंसान खे इंसान जे सचे सुख ॾांहुं इशारो कयो आहे, जंहिंजो आज़मूदो असां सभिनी खे न आहे। इंसान खे ज़रूरत तमामु घटि पाणीअ जी आहे, पर अंदरि में आनंद जो दरिया वही वही रहियो आहे। इहो महसूसु करे आनंद माणे वठ। उन पाणीअ सां तन मन जी उञ मिटी वेंदी। तजनीस हर्फ़ीअ जा हर सिट में सुहिणा मिसाल ॾिनल आहिनि। तत्सम लफ़्ज़ तृष्णा जो इस्तेमालु सिंधीअ जो संस्कृत सां लाॻापो ॾेखारे थो। ॿियाई दूर थियण सां ई निज स्वरूप सुञाणे सघिबो। सवाद खाधे जी शइ माँ मिलंदो आहे, पर हित कवि सब्र जी भावना जो स्वाद माणण जी प्रेरणा थो ॾिए। हाणे वधूं था चौथे श्लोक जी ओर। पोखी जिन सारी शुभ कर्मनि जी जगत में, सफल कई गुरु सेव में उमर जन सारी, भॼन करे भॻवान जो खटी जिन सारी, धन से संसारी कहे टेऊं संसार में। हाणे हिते बि ॾिसो सारी टे दफ़ा इस्तेमालु थियो आहे। पहिरियों सारी यानी ॿिज, ॿियो सारी समूरी ऐं टे जी माना आहे दाव जीतण। त हिते छा छा थींदो माँ तव्हांखे ॿुधायो की हिकु ई लफ़्ज़ वरी वरी अचे ऐं मानाऊं जुदा हुजनि त यमक अलंकार थींदो आहे। त हिते बि यमक अलंकार जो सुहिणो मिसाल आहे। संसारी यानी जेको संसार में रहे थो, संसार में रहंदड़। हिते कवि ॿुधाए थो त अॼु इंसान कहिड़े क़िस्म जी ज़िंदगी गुज़ारे रहिया आहिनि, जॾहिं त असांखे हक़ीक़त में कहिड़े क़िस्म जी हयाती गुज़ारण खपे। कवि चवे थो त जिन हिन संसार में शुभ कर्मनि जो बीज पोखियो आहे, सॼी उमिरि गुरु जी शेवा में सफली कई आहे ऐं भॻवान जो भॼन कयो आहे, तिन संसार जे रांदि में जीत हासिल कई।
टेऊँ चवे थो हिन संसार जा अहिड़ा संसारी धन आहिनि। कवीअ मूजिबि अॼु जा इंसान धन जे पुठियाँ भॼी रहिया आहिनि। जॾहिं त असांखे शुभ कर्म करणु खपनि, गुरूअ जी शेवा करणु घुरिजे ऐं भॻवान जो भॼन करणु खपे। हाणे ॾिसो माँ तव्हांखे ॿुधायो की सारी लफ़्ज़ हिकु खां वधीक दफ़ा इस्तेमालु थिए थो ऐं हर दफ़े माना जुदा आहे त यमक अलंकार थींदो। हिते उपमा अलंकार जो बि सुहिणो इस्तेमालु कयल आहे। तजनीस हर्फ़ीअ जा बि मिसाल श्लोक में मौजूदु आहिनि। शुभ कर्मनि जी अहमियत सवले मिसाल सां सम्झायल आहे। हाणे इन खां पोइ इहो श्लोक पढ़ियो, इन जे बाबति सवाल आहिनि। कवीअ जगत में कहिड़ो ॿिज पोखण जी सलाह ॾिनी आहे? आवाज़ जो, फलनि जो, शुभ कर्मनि जो, पाप कर्मनि जो। तन मन जी तृष्णा हरे में तृष्णा लफ़्ज़ जी माना छा आहे? उञ, तृष्णा, तिखाण या बीमारी? त या तव्हीं श्लोक ॿुधा त तव्हीं छा सिखिया? बरसाति पवण सां वण टिण गाह गुलनि में गुलज़ारी छाइजी वञे थी। अन्ननि जा अंबार थी वञनि था। सतगुरु प्रेम सां प्रेम जो सबक़ पढ़ाए थो। गुरु मंत्रा ॾेई पापनि जी पाड़ पटे थी। गुज वारी ॻाल्हि सवली तरह सम्झाई वई आहे। इंसान जे अंदरि ई अंदरि आनंद जो दरिया वही रहियो आहे। अनुभव सां उहो पाणी पीअण सां तन मन जी उञ मिटे थी ऐं ॿियाई जी भावना नास थिए थी। संसार में संसार में शुभ कर्म करणु खपनि। गुरू जी सेवा ऐं भॻवान जो भॼन कंदड़ धन आहिनि। अनुभव सां उहो पाणी पीअण सां तन मन जी उञ मिटे थी ऐं ॿियाई जी भावना नास थी थिए। संसार में शुभ करण करणु खपनि। गुरू जी सेवा ऐं भॻवान जो भॼन कंदड़ धन आहिनि। हाणे ॾिसो कुझु बि कविता हूंदी आहे, जेकी बि कविता हूंदी आहे हुन में ॿ पक्ष समायल हूंदा आहिनि। हिकु भाव पक्ष पक्ष जंहिंमें लिखण वारनि जा भाव समायल हूंदा आहिनि ऐं ॿियो हूंदो आहे कला पक्ष। कला पक्ष यानी जेके कविता जी सुंदरता खे वधाइण लाइ इस्तेमालु कया वेंदा आहिनि। भाव पक्ष में आहे गुरु महिमा, भाव समायल आहिनि न हुन में, भॻवान जी भक्ति, अद्वैत भाव, गुरु मंत्र, शुभ कार्य, इहा सभु भाव आहिनि। ऐं जेके कला पक्ष आहिनि, अलंकार, यमक ऐं उपमा, कुझु मिसाल ॾिनल आहिनि, हम काफ़िया लफ़्ज़ आहिनि, साॻिए उचारण वारा लफ़्ज़ आहिनि। त जीअं तव्हांखे इम्तिहान में बि सवाल अची सघे थो की संत काऊ टेऊँराम में तव्हां भाव पक्ष ऐं कला पक्ष ॿुधायो, त इहा आहे भाव पक्ष ऐं कला पक्ष। हाणे संत टेऊँराम जो जन्म अखंड भारत वक़्तु सिंध जे हैदराबाद ज़िले जे खंडू ॻोठ में संवत उणिवीह सौ चौवेतालीह आखाड़ जी छठ छंछर ॾींहं सन अरिड़हं सौ सतासी ईस्वीअ में माता कृष्णा देवीअ जे गर्भ मां चेलाराम आसनदास जे घर में थियो हो। माता नंढपिण में ई खेसि शोम शोम जी लोली ॾींदी हुई। बालक टेऊँराम जी दिलि रांदि रुंद में कोन लॻंदी हुई। पंहिंजे साथियुनि खे सॾे राम नाम जी धुनी लॻाईंदो हो। पढ़ण में मन कोन लॻंदो होसि। क्लास में भॼन ॻाईंदो हो। चोॾहनि सालनि जी उमिरि में उन ज़माने जे उन ज़माने जे मशहूर सूफ़ी संत मास्तर आसूराम खां गुरु मंत्र वरितो। उन वक़्तु स्वामी टेऊँराम रूहानी राह ते का ख़ासि तरक़ी कोन करे सघिया, छो जो फ़क़ति ॿिनि सालनि खां पोइ पिता चेलाराम जे सुर्गवास सबबु हुननि जे घर संभालण जी जवाबदारी अची वई। कुटुंब जी संभाल जी जवाबदारी बि नंढपिणे जे रूहानी ज़िंदगीअ जी चाहत खे घटाइण में कामयाब न थी, जो जो स्वामी टेऊँराम सदा ग़रीब गुरबनि जी मदद कंदो रहियो। हर रोज़ पसुनि खे खाधो खाराइण जो नियम बि पालींदो रहियो। हुन धार्मिक कविताऊं लिखणु शुरू कयो ऐं सिंध जे संत कवि जे रूप में मशहूर थियो। पंहिंजे पिता वांगुरु सत्संग चालू रखियईं। जॾहिं यकतारो खणी ॻाईंदो हो त प्रेमी मंत्रमुग्ध थी वेंदा हुआ। रूहानी राह ते वधीक तरक़ी वास्ते स्वामी स्वामी टेऊँराम पाण खे घर जी जवाबदारी खां आज़ाद करे नवाबशाह ज़िले टंडो आदम में रहणु शुरू कयो, जिते स्वामी जन पहिरियों प्रेम प्रकाश आश्रम बरपा करे सेवा स्मरण, सादगी, सच ऐं स्नेह जो संदेश घर घर पहुचायो। अॼु इहा जॻह अमरापुर स्थान जे नाले सां मशहूर आहे।
स्वामी टेऊँराम जे प्रकाश आश्रम बरपा करण जो मक़सदु हो आम माण्हू जी ज़िंदगी प्रेम जी रोशनी सां भरण। जीअं आम माण्हू अज्ञान जे अंधकार में ज्ञान जे प्रकाश माँ अचण जो सफ़र तेज़ी ऐं सवलाई सां करे सघनि। प्रेम प्रकाश मंडल जी सुञाणप सतनाम साखी स्वामी टेऊँराम जन जो ईजाद कयल अखर आहे। स्वामी टेऊँराम जो रायो हो त इंसान, पखी ऐं पशु हिकु जहिड़ा जीव आहिनि। इन करे मांसाहार वास्ते पखियुनि पशुनि खे मारण ग़ैर कुदरती ऐं मानवता जे ख़िलाफ़ आहे। स्वामी जन शाकाहारी भोजन ते तमामु घणो ज़ोर ॾिनो। हुननि लिखियो आहे, तिल भर मछली खात जो कोट गऊ करे दान, काशी करवट जा मरे ता भी नरक निधान। उन वक़्तु इहा रवायत हूंदी हुई त हयाती जे आख़िर में जेको बि माण्हू काशी वहण वञी रहंदो आहे त उते रहण सां जेको बि आख़िरी साह खणे थो त उन्हनि जो इहो विश्वास हो की जंहिंजी बि मौत मतिलबु देह जेको बि काशी में त्यागंदो हुन सबबु उनखे सुर्ग मिलंदो। हिन सॼे सिलसिले खे काशी करवट चयो वेंदो आहे। उते अमरापुर धाम बरपा महज़ पंजवंजाह सालनि जी उमिरि में संवत उणिवीह सौ निन्यानवे यानी सन उणिवीह सौ ॿाएतालीह ईस्वीअ में पुरुषोत्तम महीने जी चौथी तारीख़ छंछर ॾींहुं हैदराबाद सिंध में आसण कंदे पंहिंजी नासवान देह त्यागी। संदन आत्मजोत महाजोत में समाइजी वई। पर उहो दिव्य तजलो अॼु बि उजालो बख़्शे दुनिया जी राह रोशन करे रहियो आहे। हुन सनातन परंपरा क़ाइमु रखंदे वैदिक धर्म जी रक्षा ऐं जिज्ञासुनि जे कल्याण लाइ हिकु नए निराले पंथ जो पायो विधो, जंहिं जूं चारि निज ख़ूबियूं आहिनि। नओं नालो प्रेम प्रकाश मंडल, नओं मंत्र सतनाम साखी, नओं धाम अमरापुर धाम ऐं नओं ग्रंथ प्रेम प्रकाश ग्रंथ। तव्हां इहा पढ़ियो, पूरो पाठ पढ़ियो त तव्हां खे सिखण जा छा नतीजा आहिनि? तव्हां पंहिंजे आज़मूतनि ऐं कल्पनाउनि खे सृजनात्मक ढंग सां लिखी सघो था, जीअं त सफ़रनामो, यादगिरियूं, डायरी वग़ैरह। कविता खे पंहिंजी सम्झ जे आधार ते नए रूप में पेश करे सघो था। साहित्य जूं ॿियूं सिनफ़ूं ऐं उन में कमु आंदल भाषा जे बारीकियुनि ते गुफ़्तगू करे सघो था, जीअं जुमला, शैली, बनावट। जुदा जुदा साहित्यिक सिनफ़ूं पढ़ंदे उनजी जमालियत ऐं ग्रामरी उड़त ते गुफ़्तगू कनि था। हाणे कुझु सबक जे आख़िर जा सवाल आहिनि। हेठिएं बैत जो हवालो सम्झायो। तव्हां पढ़ी चुका आहियो। पोखी जिन सारी शुभ कर्मनि जी जगत में, सफल कई गुरु शेवा में उमिरि जन सारी, भॼन करे भॻवान जो खटी जिन सारी, धन से संसारी कहे टेऊं संसार में। ॿियो ॿियो सवाल आहे, पटी लफ़्ज़ जूं जुदा जुदा मानाऊं लिखो। तव्हां पहिरें श्लोक में पढ़ी आया आहियो, पटी लफ़्ज़ जूं टे मानाऊं हुयूं। टियों सवाल आहे, द्वैत या ॿियाई जो भाव मिटाइण सां छा थींदो आहे? चौथो सवाल, हिननि श्लोकनि माँ उपमा ऐं यमका यमक अलंकार जा मिसाल ॻोल्हे लिखो। तजनीस हर्फ़ी अलंकार जा मिसाल ॻोल्हे लिखो। ऐं आख़िर सवाल, छहों सवाल, मिसाल ॾेई ॿुधायो त कवि सची हयाती कंहिंखे चयो आहे? सतों सवाल, अॼु हयातीअ में भौतिकता वधियल आहे, छा तव्हां इनखे सही मञो था? दलीलुनि सां जवाबु ॾियो। अठों सवाल आहे, कवि गुरूअ जी महिमा जो बयानु कहिड़ी रीत कयो आहे? स्वामी टेऊँराम जे श्लोकनि जूं भाषाऊं भाषाई ख़ूबियूं लिखो। उम्मीद आहे त तव्हांखे अॼु जो पाठ सम्झ आयो हूंदो। त इहा जेका जेका बि सवाल आहिनि, इन्हनि जा जवाबु खोले पाण ई लिखंदा ऐं वरी वरी ॿुधंदा, ताकि ॿुधण सां तव्हांजे दिमाग़ में इहा फिट थी वञनि, तव्हांखे कोई ॾुखियाई न थिए लिखण में। त अॼु जे लाइ महिरबानी।